आप सब लोग अवगत हैं आप इसमें डिस्ट्रम नहीं कियेगा भाई यहां पर रखना अब रख लीजा मत रखियेगा न रख लीजिस को अब शुरू करें आप सब लोग अवगत हैं कि भारत के समिधान के भाग नौ तथा समिधान की धारा 243 से 243 ओं तक त्रियस्तरीय पंचायतों के प्रावधान सन्य थे धारा 243 के की अंतरगत इन पंचायतों के निर्वाचन का परिवेक्षन निदेशन तथा नियंतरन राज निर्वाचन आयोक के अधीन जारखन राज अंतरगत तिरस्तिरी पंचायत निकायों ते था ग्राम पंचायत पंचाय समिती का कारिकाल वर्ष 2020 के माह दिसंबर में समाथ हो चूका है जारखन पंचायत राज अधनियम 2001 की धारा क्रमशा 25, 46 एवं 61 के बंधों के अनुसार यद्यपी निकायों की पांच बर्षों की अवधी के अवसान के पूरू इनके गठन हेतु आम निर्वाचन कराय जाना पेक्षित था परन्तु COVID-19 जैसे महामाईरी के कारण इसमें विल प्रखंटों की संख्या 264 है ग्राम पंचायतों की संख्या 4345 है तो इसमें जो ग्राम पंचायत के प्रादेशिक निर्वाचन छेत्रों की संख्या है जिसको हम लोग रूरल वार्ड कहते हैं जिसमें कंडिरेट्स एलेक्ट किये जाएंगे एलेक्शन जिनका होगा 53,489 ज राम पंचायत्की मुख्या जिनका चुनां होगा 4345 है पंचाय समित के छिट्री निर्वाचन छित्रों की संख्या 534 और जिला प्रशत के छित्री निर्वाचन छेत्रों की कुल संख्या पांसो छत्ते से इन सभी चार विभिन्र प्रकार के बदों पर जो वोटर है वो उनको चार प्रकार के मत्पत्र मिलेंगे और वो इन पर वोट डालेगा जो मद्दाता सूची है वो एक जनवरी 2022 को अरहता की थी मानकर जो पांच जनवरी 2022 को अंत्यम रूप से भारत के निर्वाचन आयोक के द्वारा प्रकाशित की गई है और जिसमें हम लोगों ने उसका विखंडन करते हुए 14 फरवरी 2022 को जिसका अंत्यम प्रकाशित की गई ह वो इसमें तयार की गई है और अद्मिवरू से प्रकाशित की गई है जिसमें कुल जो मद्दाता हैं वो एक करोड़ 96,16,504 हैं जिसमें पुरुष मद्दाता एक करोड़ 77,721 हैं महिला मद्दाता 95,045,702 हैं और अन्य में 81 मद्दाता हैं मद्दाताओं की पहचान के लिए एक आईडी जरूरी होती है जो जिसके लिए हम लोगों ने 12 प्रकाशे दस्तावेज निर्धारित किये हैं इन दस्तावेजों की सूची हम आपको इस प्रेस कॉन्फरेंस के पश्चात उपलभ कराएंगे जो आपको दस्तावेज मिलेग जिसमें समयतनशील बाइस जारनों से एक सट हैं और अती समयतनशील 17699 हैं अवशेस 12821 सामान श्रणी के मद्दान केंद्र हैं इन मद्दान केंद्रों में हम लोगों ने आधारबूत नियूनतम सुब्धाय उपलब्ध कराने का अंदेश दिया है पेजल शौचाले रैं और क्लस्टर सेंटर प्रिकाश बगारा की विवस्ता जिले के समाहरता या उपायूत कराएं जो मद्दान दलों का गठन होगा जो जिले के एंप्लॉईस हैं वो एक विशेस एप्लिकेशन सौट्फियर के माध्यम से रैंडमाजिशन प्रित्लिया अपना कर किया जाएगा यह रैंडमाजिशन प्रित्लिया तीन चरणों में होगी पहले चरणों में पात्र कर्मचारियों के पैक्षाकरत व्यापक जिला डाटाबेस से नियूनतम 120 प्रिशत की एक सूची का चेयन किया जाएगा फिर समूह को मद्दान ड्यूटी के लिए ट्रेनिंग दी जाएग जी दूसरे चरण्में इन ट्रेंड कर्म預 jogos में एक प्रशिक्षित कर्मियों में अब्र्वर्श की उपस्थिती में रैंडम सैलेक्शं दौर वास्त्रिक मद्दां दलों के घ्रिंट हया और तीस्रे स्टेज में मद्दांदलों के प्रिषान की ठीक पहले रैंडम तरीके स उन्हें मद्दान किंद आबडित किये जाएं जो चुनाओं है आपको मालूम है कि यह चुनाओं जो एमेले एंपी की चुनाओं होते हैं वो एवी एम से होते हैं लेकिन इसमें मत्पेटकाओं का प्रियोग होता जिसको बैलेट बॉक्स कहते हैं बैलेट बक्सा कहते हैं तो तो इसमें अंठानुए हजार एक्यासी मत्वेट काएं प्रियोग हो रही ही जो बड़े साइस की हैं और 49,928 मत्वेट काएं का प्रियोग हो रहा है जो छोटी साइस की इसमें जो मानेनी उच्छतम न्याले ने 2013 में निर्ने दिया था उसके इंसार शपत पत्र भी देना पड़ता है वो देना अन्यमारी है सभी प्रकार के निर्वाचनों में उसमें सुघोषणा पत्र और सपत्पत्र जो रहता है कि उसे उसमें जो निदेश दिये गए हैं कि अभ्यर्थियों से वाविक्षत है कि वो सभी कॉलम को भरें सपत्पत्र शोगोषणा पत्र में यदि कोई कॉलम खाली छोड़ा जाता है तो निर्वाची पदाधिगारी सम्मंधत अभ्यर्थियों को समंध में एक नोटिस ज जा सकेगा एक कम्मिनिकेशन प्लान हम लोगों ने बनाया है संचार युजना बनाया है यह जिला में यह उसका मदान की दिन कारगर प्रियोग हो कि वो दूर संचार विभाग के अथिकारियों है आग्रनी सेवा प्रदाव की प्रद्धनिकार साथ समयन्में करें और नेट सबी महत्पूर आईजोनों की विडियोग्राफी कराई जाएगी और जिला पदाधिकारी इसके लिए पड़ियाब संख्या में विडियोग्राफी दलों का गठन करेंगे इस विडियोग्राफी में सिर्फ नाम रिदेशन करना उनकी स्कूटनी करना ये तो शामिल ही है प्रचार अभ्यान के दोराण जो महत्मूर बैठके होंगी सभाई होंगी चुलूस निकलेगा उसकी भी विडियोग्राफी करना अवश्चक होगा पिति विवस्था एवन सुरक्षा बिलों की तैनाती निर्वाचनों के संचालन में विस्तिरत सुरक्षा प्रमधन शामिल होता है इसमें मद्दान कर्मियों की सुरक्षा मद्दान केंदरों की सुरक्षा मद्दान समगरियों की सुरक्षा निर्वाचन प्रक्या की समगर तो हम लोग चाहते हैं आयोग चाहता है कि ऐसा परवेश का निर्वाचन सुनिश्चित कराई जा सकें बिना किसी बाधा बिना किसी अन्चित रूप से ब्रहाइद भैवीत हुए लोग मद्दान के इंदर तक पहुंचें जमीनी स्थिति के आकिलन के अधार पर इन ससत्य पुलों का निर्वाचन के तोरह निनकी तैनाती की जाएगी और इनका उप्योग मद्दान के इंदरों की सुरक्षा करने और मद्दान के दिन निर्वाचकों और मद्दान कर्वियों को सुरक्षा प्रदान करने के लिए किय जाएगा इसके लाबा जब मद्दान हो जाएगा तो जो स्ट्रोंग रूम हैं उनकी सुरक्षा के लिए इंका प्रयोग किया जाएगा और मद्ध़ना के लिए वि껏 को मसारों जख सकते जाएल के शेजानियां करने लिकुत जाती हैं नहीं है अनोय सूफस्छ जाती इनिसे सदस्ट ओमना करने के लिए कि विष्ञत अभ्यर्ति ओमनाड करने के लिए वूह बंध्य रीथिए भिन्य रीथिए मजबूर नहीं कर सकता है अगर ऐसा करेगा तो परवास की अवदी छे माहें से कम नहीं होगी जो पांच वर्ष तक बढ़ाई जा सकेगा और इसके लाबाद जुर्माना भी लगाया जा सकेगा उनसे कहा जाया का कि विस्वतंत्रे में इस्वक्ष निर्वाचन को संपन्द कराएं और प्रतेख चानपर पहनी नजर रखें उनके नाम जिला निर्वाचन छेत्र के भीतर पते उनकी टेलिफोन लंब्रों को इस्थाने समाचार पत्रों में प्रचार पसार किया जाएगा और किसी भी प्रकार की शिकायत का निवालन करने के लिए वो उपलब्ध रहेंगे निर्वाचन वै इस चुनाव में हर एक स्थर पर कमिशन ने आयोग ने ये निर्धारित किया है कि कौन कितना वै कर सकता है तो सदस ज्यक्रा कि सदस हैं अर्धाषी निर्वाचन ये षथर धी इनक reversal कितना रखी सीमा है 14 जुघ नीरी की सीमा में है कि जो ग्राम पंफ्रशट की मुखियां है उनके निर्वाचन वै की सिमा है 85,000 पंचाई समय स्पॉइब उनकी आय की सीमा वे की सीमा है एक्सपेंडीचर लिमिट सेविंटी बन थाउजंड एकत्र हजार रुपे और जो जिला परशत के छेत्री निर्वाजन शेत्र के सदस हैं उनकी सीमा है दो लाग चोदा हजार तो इनके अनुश्रम पे इस पर निगरानी रखने के लिए हम लो हम लोगों ने यह भी कहा है इस्पेशली उत्पाद शुल्क विभाग को कहा है पुलिस को कहा है कि इस ध्यान दिया जाए कि मादयक पदार्थों का उत्पादन वित्रण विक्री भंडारन पर विश्यस निगलाईनी रहे पीर्ड न्यूस के बारे में एक सेल बनाया गया है हर एक जिला में और इस पर मीडिया प्रमाण और अन्रुविक्षण समिती निगलाईनी रखेगी और इस पर कारवाई की जाएगी सभी अधिकार्यों से अपेक्षा करता है आयो की वह करतवियों का निच्पक्षलिakte से बिना किसी भ्यया पक्षपात के निर्वहान करें और इस दौरान जितने भी पदाधिकारी करमचारी है वो निर्वाचार के दौरान उन्हें आयोग की पृतिनिक्त पर माना जाएगा और वे आयोग के नियंतल परिविक्षण और अनुषाषण के अधिधीन होगे सबी सरकारी अधिकारी के आच्रान जिन्हें निर्वाचन संब्धी जिम्मिदारी और कर्दावशां विस्वां। जो निर्वाचन संचानन के लिए जिले के डि.C. और संचार योजना याता योजना बनाया है इसी बनाई गई है स्पेशनी जो अधिशंवीद्ध शील मद्दान के इंदर हैं इसके बारे में ध्यान रखनी के आवश्चक्ता है आदर्श आचार सहिता इस निर्वाचन की घोशना के साथ ही पूरे राज्ज में आदर्श आचार सहिता ततकाल प्रभाव जो लागू हो गई है पंचायत छेत्रों में इनकी उपबंद सभी हिस्तों में जो नगरपाल का केंटॉन्मेंट शित्र को छोड़ कर लागू हुए हैं और सभी अभ्यार्थियों पर सभी राजनेतिक दलों पर और सभी जारखन राज्ज सरकार पर भी लागू होंगे सभी बदादीकारियों पर केंद्र राज सरकार की पुनानी उजना का कारिमेरन हो सकता है और वो आदर अचार सहिता से प्रभावित नहीं होगा चाहे उसमें टेंडर भी इन्वाल्व क्यों नहीं लेकिन जो नई उजनाय है या जो जिला परशद पंचाइश समीद पंचाइश की उजनाय है वो सब अचाइश सहिता के बढ़ लें अन्य था इसका उलंगन होने पर प्रात्मी की दर्ज की जाएगी और करवाई की जाएगी एक जो नई बात इस इलेक्शन में हुई है पंचाइटी राज विभाग की गजट अधिसुचना जो संख्या 685 दिनांग 142 वाईस है उसके निदेशानुसार अन्य प जाएएगे ऊपन क्याटिकरी सीट्स तो सभी के जिला अधिकार्णी ओं को कहा गया है उपायक्तों कि कुछ जिला घजट में जो इतने स्वीं इस स्टारे के पद हैं जो इस शिर्णनी में पहचाने गये हैं और महिला के लिए वो ओपन क्याटिकरी महिला पूरुष के लि सबसे नहीं होगा मद्गणा कार यह कुंकि पूरे चुनाउज चारण में करा रहे हैं किसी तीन चरण में किनी जिले में दो चर्ण में भी तो एक चर्ण मे कोई जिला नहीं है learnt दो चर्ण में भी एंट ठीक चार लेमाता कि लुट रख मदग्टन के प्रश्चात धी मत गढ़ना हो जाएगा इससे हमारा हो जाएगा उतना एक्स्ट्रा अदमीपी हो जाएंगे और संस्ट्री को जाएat कर दीषा छोसे मैं न एक साथ Ch tampoco कर आई जाए हम लोगों ने एक्जामनेशन को देखते हुए मौसम को देखते हुए सेट्रा कलेंडर को देखते हुए तेहारों को देखते राज में विद्दमान कानून व्यवस्था की स्थिति को देखते हुए पुलिस बलों की उबलगता को देखते हुए इसमें जो चार चरण है उसमें जो चुनाओं होंगे वह 14 मई 19 मई 24 मई और 27 मई को हुँ लेकिन जो पहला चरण है 14 मई का उसका जो सुचना का प्रकाशन ह जो चलेगी जैसे में उधारन के लिए बताता हूं बाकी चरणों में भी ऐसी होगा फैल को जिला निर्वाचन पदाधिकारी प्रपत्र पांच में निर्वाचन की सूचना का प्रकाशन करेंगी कि तेईस अप्रेल तक नाम निदर्शन करने के लिए अंतिम तारीक होगी कि पहले चरण का है और सभी चरणों की तिथियों का में आपको पूरा विवरण इसके पश्चाथ अप्लब्द करा तो यह नाम निदर्शन जो होगा ग्यारा बज़े अप्राण से लेके तीन बज़े अप्राण तक होगा इसके पास स्कूटनी इसको कहते हैं संभीक्षा ते 25 अप्रेल और 26 अप्रेल को स्कूटनी की जाएगी संभीक्षा की जाएगी नाम वापस लेने की तारिख है 27 अप्रेल और 28 अप्रेल निर्वाचन प्रतीक आवंटन जो अलॉट्मेंट ऑफ सिंबल्स होता है जिसका और निकला हुआ है वो किया जाएगा 29 अप्रेल को यह पहले चरण के बारे में कह रहा हूं और मद्दान होगा 14 माई को बीच में प्रचार प्रचार के लिए समय जो दिया जाता है कि इसकी मदगर्णा 17 माई को हो जाएगी इसी प्रकार से 23 चरण तिर्थी चरण और 24 चरण की तित्यान निर्धार की गई है जिसको हम आपको अवगत कराएंगे इस प्रेस कांफरेंस बात आप लोगों को जो सूचना दी जाएगी उसमें वो सभी चीज़ें आप देखिएगा मद्दाताओं की संख्या विभिन रूप से जो और भी चीज़ें आपको सभी चीज़ें कोई प्रशन के आवशक्ता नहीं पड़ेगी ह हमने इस इसमें को जिनको भी आयोग के द्वारा चुनाओं लड़ने से प्रतिबंदित किया है वही लोग ही प्रतिबंदित हैं कि उसके लिए आदेश निर्का निगत किया हुए तिती भी निर्गत की है कि कितने दिनों तक के लिए वह उन्हें बाधिद किया हुआ कि अध्याओ कर देटा हुए और उनके डिटेल्स हम आपको दे रहें तो कोई भी अब मंत्री या कोई मैं आदस अचार सहीता कि प्रितलीपी अपने अपने अप्लोड करा देता हूं इसमें सारे डिटेल्स दिवें कि मंत्री क्या करेगा वो क्या करेगा आप यह कि वी स्ट् नए योजनाओं की उप्रिशना नहीं हुए लेकिन आप उसको पढ़ लीजे और पढ़ने के बाद अगर कोई उसको कोई आपको कंफीजन हो तो जरूर हम लोग पताधिकारी है क्लिए कि उसमें एक नहीं बहुत सारे पॉइंट्स है और मैं अपलोड करा दे रहा हूं और अब लोगों के तरफ से जो था अधिकताम कारिया भी हुआ है बाद में हम लोग भी अपने जो भी निउस होगा वो आपको अपलोड कर दिया करें और देने शाम को आपको आपको ये समाचार मिल जाए करेंग जो लोगोशन के राजस्तर का बेली चाही हम जो भी सुचना होगी अपलोड होगी जो सुचना जिला स्था पर हो हुआ है को से करते हूं अभा स्था को आपको जला की आपके जो जो सम्मादा का है Скशना है कि दिए को इसमें पर्सन अगरां किया जाता है कि वह हम सारी सुचना आपको मिलेंगी उसमें कोई कमी ने रहने देंगे निश्पक्षियम शांतिपूर्ण डंग से चुनाव कराने के लिए सभी आतियातन प्रबंद किये जाएंगे और सुरक्षाबलों की तैनाति की जाएगे राज्य में जो पुलीस बल है उसका पूरा उप्टिमल यूटिलाइजेशन किया जाएगा थैंक यू बेरी मच्छ धन्यबाद फोल्डर सब्रुक लेज़ेगे